ख़बर है यूपी के जनपत बरेली से जा आग्यात कारणों से दो मकानों में आग लग गई जिससे बेटी की शादी के लिए घर में रखा सामान चलकर खाक हो गया आग की चपेट में आने से एक बच्चा भी गंबीर रूप से जुलस गया फायर ब्रिगेड की टीम ने कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया दरसल बरेली के बहेडी कोत वाली छेतर के जनूबी में अग्यात कारणों से एक मकान में आग लग गई थी जिसकी चपेट म घर में अचानक आग लग गई जिसके बाद बिलाल ने गाउवालों की मदद से जैसे तेसे घर के अंदर से बीवी और बच्चों को निकाल कर उनकी जान बचाई आग की लपते इतनी भयानक थी देखते ही देखते पड़ोस के मकान को भी आग ने अपनी चपेट में ले ल पहले मकान जलने वाले बिलाल ने बताया कि जब आग लगी थी तो वह घर से बाहर था वही आग की चपेट में उनका एक बच्चा भी आ गया था जो गंबीर रूप से जुलस गया है जिसको उपचार के लिए जिला अस्पताल बरेली भेज दिया गया है वही दूसरे मकान जलने वाले छोटे ने बताया कि वही रिक्षा चला कर अपने घर का गुजारा करता है और कुछ दिनों के बाद उनकी बेटी की शादी होनी है जिसमें उसने अपनी महलत से पाई पाई जोड़ कर बेटी के दहेज के लिए सामान लाकर घर में रख दिया था बताया यह जा पर आपको कैसे पता चला कि यहां पर आग लगी है मैं ही पास में सामने बैठूगा था कितने टब आग लगी है यह आग कैवज लगी थी यह बसता होगा एक बज़े बज़े आपने फायर बिगर को कोई सूट ना दी थी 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 फिर क्या हो आग यह करीबे घंटा लगया पर आग लगया है तो नंबर तुरंता गई है कि पंदर भी सूट इस आग दिनी में आपके कहके नुक्सान हुआ है पचाशार प्रिषा पुज़े लगें से और तिसी और के मकान में व्याग लेगी है विलाल के भी हर्मा उनका पूरा पूरा सुआ होगा पूरा सुआ हाँ मदद मांगने चाहते हैं पूरा बचाई नहीं तो देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर